मा बनना खास और जिन्दगी के सबसे कुपसूरत लमा होता है इसला मेहे में प्रेग्णेन महिलाओं को खान पान का बिसेज ध्यान रखना चाहिए क्या चीज़े खाना चाहिए और क्या चीज़े नहीं खाना चाहिए 12 से मैं इस वीडियों में बताऊंगो इसलिए वीडियो में तक बने रही है चले वीडियो श्टार्ट करते हैं पहले हम जानते हैं कि आपको प्रेग्णेसी के दारान नहीं खाना चाहिए नमबर फर्स्ट है कच्चा पपीता कच्च पपीता को प्रेगनेशी के दावरान नहीं खाना चाहिए क्युक् studio पपीता खाने से गरवपात या मिस्कारेज हो जाता है पपीता में पपहेंन पैर जाता है जो कि प्रेगनेशी महिना के लिए खतननाक है इसलिए इसका सेवन और कभी न करें pregnancy के दारान दुसरा अननास प्रेगनेंशी के दारान अननास नहीं खाना चाहिए तो शरीम में घर्माहत पैदा होता है यह आपको blood pressure बढ़ाने वाला होता है प्रेगनेंट महिला शुरुआती दिनों में नहीं खाना चाहिए इसे गर अप या मिस्करेज हो जाता है बैगन बैगन की सब्सकों कई दिनों तक रुके हुए फिरेट को फिर से शुरू करने के लिए खाया जाता है और बैगन के इन गुड़ों के वज़ा से प्रेगनेंसी महिला को इसे नहीं खाना चाहिए चाहता है नसीले चीजे प्रेगनेंट महिला कि बच्चे पर बहुत गहर आसर परता है इससे मिस्करेज या गरबफाद होने की चाज़ बहुत ही अधिक होता है वाँ चौकलेट कभी सेवा नहीं करना चाहिए वाँ साफ्ट ड्रिंग को चाय कभी सेवा नहीं करना चाहिए इन सब नसीले चीजि़ों से बच्चे रहना चाहिए बात करते हैं कि प्रेग्नेसी की दारान आपको क्या खाना चाहिए नंबर फ़स्टर सेव सेव रहने के लिए बिटामीन से भरपूर होता है ये प्रेग्नेसी की दारान बहुत अच्छा फाल होता है इसमें फ्रेबर अच्छे मातरा पाई जाता है अंट्रियों सेव में प्रेग्नेसी के समय पाजन सकती को बढ़ाने में भी कामाता है ये सेव और हर तरह से ये सेव प्रेग्नेसी के दारान दुसरा है पाने प्रेगनेंसी के दरण अधिक से अधिक पानी पीना चाहिए और इससे ब्लड सुद्ध होता है और रोक प्रती रोधक भी छमता बरता है महलाओं का प्रेगनेंट महला का इसलिए अधिक से अधिक पानी पीना चाहिए और सर्मेर पानी की कमी नहीं होना चाहिए तीसरा है मिल का दूद प्रेगनेंट महिला को दोफ या कल्सियम का सिवान आस्य करना चाहिए प्रेगनेंट महिला को अधीग सदिक कल्सियम की जुरत होता है इससे बच्चों कहड़ी यह मजबूत होता है और मिल्क के में 99% कलेवरी होता है चाथा है चुकुंदर इसमें फॉली के सिल पह भी अच्छ से बनाता है इसलिए चुको दर्ग सेवन प्रेगनेंट पहला को अस्या करना चाहिए वा वीडियो पसंद आतो लाइक करें वा अपने दुस्तों के साथ सेयर करें वा कमेंट करें किसी भी प्रकार की सवाल हो तो वा ऐसी वीडियो फुल वीडियो देखने के मेरे चानल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद